पूर्व केंद्रीय मंत्री और BJP के पूर्व नेता यशवंत सिन्हा ने रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP अध्यक्ष अमित शाह पर अप्रत्यक्ष हमला बोला। BJP सांसद शत्रुघ्न सिन्हा के साथ चंडीगढ़ पहुंचे यशवंत सिन्हा ने पाकिस्तान की ओर से किए गए ताज़ा सीज फायर उल्लंघन का उदाहरण देते हुए कहा कि केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तक पाकिस्तान को सबक सिखाने में नाकाम रहे हैं। यशवंत सिन्हा ने कहा कि नरेंद्र मोदी पाकिस्तान की चाल का शिकार हो गए और खुद पाकिस्तान जाने के बावजूद भी पाकिस्तान की हरकतों पर काबू नहीं पा सके। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद लोगों को उम्मीद जगी थी कि वे पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद को खत्म करेंगे, लेकिन अब तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। कर्नाटक में BJP ने किया नाटक। कर्नाटक में सरकार बनाने में नाकाम रही भारतीय जनता पार्टी पर कटाक्ष करते हुए यशवंत सिन्हा ने कहा कि BJP को कर्नाटक में जाकर नाटक नहीं करना चाहिए था। यशवंत सिन्हा ने साफ किया कि उनका मंच भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ नहीं है, लेकिन पार्टी के भीतर जनतंत्र खत्म हो चुका है, जिसके चलते पार्टी संगठन कमजोर पड़ गया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP अध्यक्ष अमित शाह पर अप्रत्यक्ष हमला बोलते हुए कहा कि अब भारतीय जनता पार्टी इन दो लोगों की पार्टी बनकर रह गई है और आज पार्टी अपना पुराना स्वरूप खो चुकी है, जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी के समय था। यशवंत सिन्हा ने कहा कि उनका मंच न तो किसी राजनीतिक संगठन से नजदीकियां बढ़ाने का इच्छुक है और न ही वे चुनाव लड़ना चाहते हैं। जब उनसे यह पूछा गया कि BJP में नरेंद्र मोदी का विकल्प कौन सा नेता हो सकता है तो उन्होंने कहा कि नेता बनाए नहीं जाते बल्कि अपने आप उभरते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के प्रधानमंत्री बनने की काबिलियत पर सिन्हा ने यह कहकर सवाल का जवाब टाल दिया कि वह किसी व्यक्तित्व पर टिप्पणी नहीं करना चाहते, तो मैं भी बागी हूं। पार्टी के खिलाफ बागी रुख रखने वाले BJP नेता शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि उन्होंने अब तक पार्टी के किसी भी आदेश का उल्लंघन नहीं किया है और अगर सच को सच कहना गलत है तो वे बागी हैं। सिन्हा ने कहा कि उन्होंने अभी पार्टी छोड़ने का मन नहीं बनाया है और अगर पार्टी चाहे तो उनको निकाल सकती है। उन्होंने कहा कि पार्टी किसी व्यक्ति विशेष से बड़ी होती है और पार्टी से भी बड़ा देश होता है। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि नोटबंदी लागू होने के बाद छोटे छोटे काम धंधा करने वाले लोग बर्बाद हो गए और उसके बाद रही सही कसर जीएसटी ने पूरी कर दी। सिन्हा ने अप्रत्यक्ष रूप से स्वीकार किया कि उनको पार्टी के वरिष्ठ नेताओं और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का आशीर्वाद प्राप्त है, इसलिए उनको पार्टी से निकालना आसान काम नहीं है।